अगर आप देखेंगे, सबसे पहले बात तो यह एक जूटा प्रपोगंडा, BJP, RSS, यह कर रही है पुरे देश में, कि वक्ष प्रापटी जो है, वो एक प्राइवेट प्रापटी है, BJP उसको ऐसा बता रही है, कि यह गौर्मेंट प्रापटी है, तो यह एक प्राइवेट प्रापटी है नमबर वन, दूसरा एक जूटा प्रापगंडा, BJP, RSS, और उनके अलाइस के तरफ से किया जा रहा है, कि वक्ष बोट के पास देश में नौ लाक चालीस हजार एकर जमीन है, यह एक अफवा पहला ही जा रही है, नौ लाक चालीस हजार है, कितने बतीस स्ट वक्ष बोट में, अगर आप तेविलनाडू, आंधरा, तेलेंगाना, और ओडिसा के तेरा हिंदू एंडोमेंट बोट की प्रापटीस को ले लिए, तो यही पर दस लाक एकर जमीन हो जाती है, तो यह जूटा प्रोगंडा के जा रहा है, कि आर्मी, रेलवेस के बाद वक देंगाना और ओडिसा में सिर्फ तेरा प्रापटीस को कैग ने देखा, इन चारों को आप मिला लीजिए, दस लाक एकर हो जाती है, पांची बात यह है, कि यह जैसा हिंदू धरम में प्रापटीस दान दी जाती है, वैसा है मुसलिम धरम में यह दान दी गई प्रापटी है, अब उसमें गॉर्मेंट केंटेफरेंस क्यों हो रहा है, यह आर्टिकल ट्विंटी सिक्स का वाइलेशन है, आर्टिकल ट्विंटी सिक्स में लखा गया कि कोई भी रिलिजियस डिनामिनेशन अपने मजभ पे भी चल सकता और अपने जो इम्मूवबल मूवल प्रापटीज को डिवलप करने के लिए, वख प्रापटीज में एफिशेंसी लाने के लिए, यह बिल नहीं लाई है, यह बिल इसलिए लाया गया है, ताके हमेशा के लिए वख बोर्ट को खतम कर दिया जाए, इसकी मिसाल आपके साम में दे रहा हूँ, नाइन्टी नाइ नमाज हो रही एक जगा पर, यतीम खाना है, खबरस्तान है, अब बीजे पी इस बिल में वख बईुदर खतम कर रही है, वैसे अगर आप हिंदू धरम में देखेंगे, कई एंडॉमेंट बोर्ट के देखेंगें, वहाँ पर बायूसेज वो प्लेस रिलियस हो जाती है, ल रिजिस्टर्ड वख प्रापर्टीज है, सुनी वख बोर्ट में, उसमें से एक लाग बारा हजार तो वख बायूसर है, जब वख बायूसर खतम हो जाएगा तो कौन सा लाव अपले होगा उसके अपर, एक ये हो गया, ये इनका ये वख बचाने का मतलब में, खीसने का मत क्या है, क्या वो पांच वखत की नमास पढ़ने वाला होगा, क्या वो दाड़ी होगी, सर पे टोपी होगी, क्या वो रातों में जाके मजजिद में अबादत करेगा, क्या वो खुरान का हाफिज होगा, क्या उसकी वाइफ मुसलिम होगी, ये तुम कोनों ते ते करने वाल पांच साल प्राक्टिसिंग मुस्लिम है न ये देख लो आप, अच्छा कोई ऐसा लौ हिंदू धरम में नहीं है, कोई भी कभी भी दान दे सकता है, आप ये क्यों लेकर आए बताओ, आप कोनों ते मैं प्राक्टिसिंग हूं नहीं हूं, मैं मुसल्मान हूं, मेरे घर में ज देख लो, तीसरा क्या है उसमें, कि ये बोला जा रहा है, कि कोई भी वक्ट प्रापटी जो गॉर्मेंट के खबजे में है, उसका फैसला कलेक्टर करेगा, अब आप मेरे को बताईए, कलेक्टर खुद गॉर्मेंट का होता है, एक्जेकुटिव का, क्या कलेक्टर अपने मामले में जजज बन सकता क्या, ये तो प्रिंस्पल सोफ नैच्टर जच्सिस के खिलाफ है, भी आप में मेरा जगडा होगा, तो आप जजज कैसे बनेंगे, तो कलेक्टर को एक्टियार दे रहे हैं, कि कलेक्टर तैय करेगा, अच्छा पिर सर्वे कमिशनर होता है, जो सर करता है प्रापरटीस को, ये बोल दिया कि ने सर्वे कमिशनर ने करेगा, कलेक्टर करेगा, सर्वे कमिशनर एक अलग होता है डिपार्टमेंट, उसको खतम कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं भाई आप उसको, फिर आप ये कर रहे हैं कि स्टेट वफ बो, सेंटर वफ कांसल मे करेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें MLA, MP काटेगरी का और बार कांसल का आप नॉमिनेट करेंगे अच्छा नॉमिनेट क्यों करना चाहरे है अगर आप वखबोर्ट का एक देखेंगे तो वखबोर्ट में आपकी प्रापटी वफ है मैं उसको डिरेक माइनमेंट ने पांच साल के ले सकता हूँ जब मैं अपने लोगों को नॉमिनेट कर दूँगा उसमे तो मैं डिरेक माइनमेंट ले लूँगा इनकी नियत खराब है उसमे फिर आप ये कह रहे हैं कोई हिंदू वख नहीं कर सकता हूँ तो नहीं कर सकता हिंदू वख हिंदू वख कर सकता है वो मतवली भी बन सकता है मगर आप हिंदू वख नहीं कर सकता हूँ उसको खतम कर रहे है और हिंदू को मेंबर बनाना चाह रहे हैं आप सेंटरल वख कॉंसल लेके दिर शेल भी टू तो देर शेल भी, शेल का मतलब मेनिटरी अंग्रेजी में, दो मिंबर रहेंगे मिनिमम, फिर ये जूटा प्रोगंडा बीजेपी की कि हम महिलाओं को बना रहे हैं, वो पढ़ते नहीं है, आलेडी महिला का प्रोविजन है, क्या प्रोविजन है, अब ये बोरे के दो बनाए है, भई, NGT ट्राइबूनल है, इंकम टेस्क का ट्राइबूनल है, रेलवे कलेमेंस ट्राइबूनल है, इसे 14 ट्राइबूनल है, जिनका डिसिशन फाइनल होता है, अपील नहीं कर सकते हैं, भाई, ट्राइबूनल के जज्जमेंट के बाद, हाई कोट में रिव्यू खानून लेकर आए अभी खानून क्या है कि अगर कोई वफ की जाद को चौरी से बेश्टा है उसको दो साल का रिगरस imprisonment non-billable अभी मोडी जी के दिमाग में ख्याल आया क्या ख्याल आया कि तु वर्गबोर्ट की ज़्वाद को बेश दे मोडी है तो मुम्किन है क्या मुम्किन है कि तेरे को दो साल नहीं simple imprisonment तेरे को बेलेबल हो जाएगा तो वफ के मफाद में क्या हो रहा है tribunal है वफ का tribunal उसमें एक district judge cj appoint करते हाई कोट के एक Islamic knowledge का जानकार और एक eminent person अब आप क्या करते हैं retired district judge retired government employee कैसे होगा फिर अगर आपकी कोई वफ की property है मैं जाके complain करता हूँ कि यह वफ नहीं है तो collector will order an inquiry अच्छा pending inquiry your property will not be वफ की act में बोल रहे हैं and there is no time limit for that inquiry and the correct collector will do the inquiry as he deems fit इसका क्या मतलब यानि आपके property को मैं complain कर दिया कि वफ नहीं है तो collector साब 10 साल ले लेंगे तब भी वफ नहीं देगा वो अपने control में आजाएगा तो all in all अगर आप देखेंगे इस bill में work properties के efficiency के लिए नहीं बनाया गया है ये work property को खतम करने के लिए बनाया गया है अब हिंदू members को या non-muslim members का पाइंट कर रहे है भई आप उत्तर परदेश में जाईए उत्तर परदेश में जो काशी बोड है महाँ पर तो clear लिखावा है कि he has to be Hindu अगर हो Hindu धरम छोड़ेगा तो membership चले जाएगी फिर आप देखेंगे जाकर आप ये जो आपका टेमिलनाडू का act है चलेंगाना का endowment act है आंधरा का है ओडिसा का है इसमें सब लिखा गया कि only Hindu will become the member अच्छा हिंदू की परिभाषा क्या है सम्विधान में हिंदू सीख बोद और जेंग मगर इन मंदिरों में सिर्फ हिंदू बनेगा member अब मिसाल के दोर पर मुंबई में ट्रस्ट में है आपका कुंसा मंदिर है सिद्धी विनायक है गुजरात में सोमनाद की मंदिर वो भी ट्रस्ट में आता वहाँ पर आप किसको बनाते है member आप आप एक बास सम्दिए तिरुपती के प्रसाद में गी में एनिमल फैट आया तो इतराज हो रहा है बिल्कुल सही है नहीं होना चाहिए अगर हुआ तो मगर आप हमारे धरम के संस्थानों में आप कैसे नों मुस्लिम को बनाएंगे प्रसाद में आप बोल रहें कि एनिमल फैट आ गया तो गलत है वर हम भी मानते हैं नहीं आना चाहिए उनकी आस्ता है मगर यहां पर हमारे धरम में यह तो वकबोट तो है मुस्लिम धरम का इस्था है तो इसलिए यह जो बिल मोडी लाए है उनकी सरकार लाई है वो वक प्रापरिटिस को चीनना चाह रहे अच्छा अभी हाजी मलंग की दरगा है एकनाच छिंडे का स्टेटमेंट है कोई दरगा नहीं हम नहीं मानते अब ये खानून बनेगा तो कलेक्टर साब के पास जाएंगे कोई कलेक्टर बोले गाँ नहीं नहीं ये दरगा नहीं है ये तो कुछ और है यह inquiry order कर देगा यह कैसे होगा बताईए आप अच्छा एक मैं ठेरी इसमें A.S.I. के protected monuments भी है A.S.I. चाहता है कि पूरा यह निकाल दिया जाए वकबोट से A.S.I. का section 16.1 पड़ी आप वो यह बोलता है कि the religious character of any protected monuments can never be changed तो यह इसलिए हम कहे रहे हैं कि यह वकबिल जो नरेंदर मोडी लाए है वो वकब की properties को बचाने के लिए नहीं वकब के properties को efficient बनाने के लिए नहीं अच्छा जो वकबोट को मतवली 7% डेते थे अपने income का उसको आप 5% कर दिये यह कौन सा वकब के मफाद में काम कर रहे बताओ बाब तो इसलिए यह सब एक मुसल्मानों से उनकी मस्जिदों को चीनना चाते हैं दरगाओं को चीनना चाते हैं खबरस्तानों को चीनना चाते हैं इसलिए इस बिलकुल आए हैं लो एक के बाद, एक एक के बाद, एक एक के बाद, एक के बाद, मैं कहने जा रहूं, भाग ने